Hi guys, welcome back to my channel. मैं हूं स्वीटी और आप देख रहे हो Sparkling Souls. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कोई हमें जब लव वाइब्रेशन भेजता है तो हमें कैसा फील होता है। कभी आपने सोचा है कि कोई इंसान अगर आपको लव वाइब्रेशन भेजता है तो आप उस समय क्या कर रहे होते हो, कैसा सोच रहे होते हो और कैसा फील कर रहे होते हो? वो सारी चीज़ें आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ क्लियर करने वाली हूँ। सबसे पहले नंबर पे आता है कि जब कोई इंसान आपको लव वाइब्रेशन भेजता है तो आपके मन के अंदर बार बार एक ही इंसान का ख्याल आते रहता है। आपका मन बार बार खींच के आपको उस इंसान की यादों में ले जाता है। आप उसके बारे में सोचना भी नहीं चाहते, फिर भी बार बार आपके मन में उसी की बातें याद आते रहती। आप हो सकता है उससे बात ना कर रहे हो, पर फिर भी एक इंसान का ख्याल बार बार क्यों आ जाता है और बहुत ज़्यादा आप उस इंसान के बारे में सोचने लग जाते हो। और सोचते सिर्फ ऐसी वैसी बातों को नहीं है, सिर्फ आप गुड मेमोरीज को याद करते हो, उन अच्छे मोमेंट्स को याद करते हो। उस समय आप दोनों ने बहुत अच्छा समय बिताया था। वो एक ऐसी स्ट्रॉन्ग फीलिंग होती है ना जो आपके मन के अंदर ये इच्छा जगाती है कि आपकी भी लाइफ में अभी इस वक्त ये चीज़ मिसिंग है, आपकी लाइफ में ये चीज़ों की कमी है, जो आपको ये फीलिंग जगाती है कि कुछ ना कुछ मेरी लाइफ में अभी खालीपन है, ये चीज़ें हैं नहीं। जब आप ऐसा फील कर रहे हो ना तो समझ जाइए कि कोई इंसान आपको इस वक्त अपनी लव वाइब्रेशन भेज रहा है। और दूसरे नंबर पे आता है कि आपके मन के अंदर आपको खुद के ऊपर गुस्सा भी आने लग जाता है कि इस काम के वक्त पे ये सारे ख्याल मुझे क्यों आ रहे हैं, इन ख्यालों का कोई मतलब नहीं है, मैं बात नहीं करना चाहता, मैं सोचना नहीं चाहता। नोटिस करोगे कि क्यों मेरा मन नहीं लग रहा मेरे काम में, मैं अपने काम को अच्छे से क्यों नहीं कर पा रहा, क्यों बार बार मेरा मन उस इंसान के पास ही खिंच के चला जा रहा है। अगर ये सारी चीज़ें आपके साथ भी हो रही तो समझ जाइए कि कोई ना कोई पर्सन आपको भी लव वाइब्रेशन भेज रहा है। और हमारे तीसरे नंबर वाला पॉइंट आता है कि जब आप रात को सोने जाते हो तब आपको बहुत सैड सा फील होता है, आपकी आंखों से आंसू निकल आते हैं। अगर आप इमोशनली स्ट्रांग हो तो हो सकता है कि सिर्फ आप उदास फील करो, पर अगर आप बहुत ज़्यादा इमोशनली सॉफ्ट हो तो हो सकता है कि आपके आंसू भी निकल जाए। आप अपने स्पेसिफिक पर्सन को याद करने लग जाओगे और आप रोने भी लग जाओगे। वो इसलिए होता है क्योंकि उस वक्त वो सामने वाला पर्सन अपनी लव वाइब्रेशन आपको भेज रहा होता है और इस वजह से आप उसकी लव वाइब्रेशन को उसी समय रिसीव कर लेते हो, अपना लेते हो और जिस कारण आप ऐसा फील करते हो। जब भी हम किसी इंसान को लव वाइब्रेशन भेजते हैं तो क्या होता है कि हमारे भेजने के समय भी हमारे आंसू निकल आते हैं और ये आंसू हमें ये साइन बताते हैं कि इस वक्त उस पर्सन ने इसी मोमेंट पे उस लव वाइब्रेशन को एक्सेप्ट कर लिया, वो लव वाइब्रेशन की एनर्जी उस पर्सन के पास पहुंच गई है, जिसका कंफर्मेशन हमारे आंसू देते हैं। और ये इस वक्त उस पर्सन के पास जा रही है, वो फील कर रहा है, वो रिसीव कर रहा है, उसके दिल को वो टच कर रही है, जिस कारण आप इतना इमोशनल फील करते हो। आप किसी इंसान को दिल से कोई गिफ्ट देना चाहो और वो उसे खुशी खुशी अपना ले तो आप कैसे खुश हो जाते हो। बस एग्जैक्टली ये चीज़ें हमारे साथ होती हैं जो हमारे आंसू के रूप में बाहर आ जाती हैं।
और इस वजह से आपको फील होगा कि मेरे आंसू आ रहे हैं। पर यहाँ अगर कुछ लोगों को ये सवाल आएगा कि हम तो अपने स्पेसिफिक पर्सन को मैनिफेस्ट नहीं कर रहे, पर हमारे आंसू क्यों आ जाते हैं? हमारी तो कोई विश भी नहीं है स्पेसिफिक पर्सन को मैनिफेस्ट करना, पर हमारी टेक्निक को डन करते समय हमें आंसू क्यों आते हैं? तो सिंपल सा जवाब है, आप समझने की कोशिश करना। आपने अपनी कोई चीज़ किसी को दी और उसने एक्सेप्ट कर ली, बस इसी वजह से आपके आंसू आ जाते हैं। आपने डिवाइन पावर को बताया कि डिवाइन पावर मुझे ये विश चाहिए, अपने यूनिवर्स को बताया और यूनिवर्स ने उसे बहुत खुशी खुशी स्वीकार कर लिया, एक्सेप्ट कर लिया। यूनिवर्स समझ गए कि आपको क्या चाहिए, आपकी टेक्निक बहुत पावरफुली डन हुई है, आपकी प्योर फीलिंग ने यूनिवर्स को टच किया है, जिस वजह से आपके आंसू आ जाते हैं। ये चीज़ों को बस आप फील कर सकते हो, इसे वर्ड्स में बताना बहुत मुश्किल है। आप अपने माइंड से ऐसा पता नहीं लगा सकते हो कि यूनिवर्स को ये चीज़ें मिल गई, बस आप इन्हें फील कर सकते हो। ये एक ऐसा साइन होता है जो आपको ये बताता है कि आपकी विश मंजूर हो गई है, आपकी प्रेयर एक्सेप्ट की जा चुकी है, आपने जो मांगा वो आपको ज़रूर मिलेगा। ये सारी चीज़ें तब होती हैं जब हमारे आंसू आते हैं, और ये आंसू तब आते हैं जब आपने यूनिवर्स का नाम लेके, यूनिवर्स को सौंप के, यूनिवर्स को याद करके कोई चीज़ों को मांगा और वो चीज़ें यूनिवर्स ने स्वीकार कर ली हैं, तब आपको ऐसा फील होता है। सेम यही चीज़ हमारे लव वाइब्रेशन के साथ भी होती है कि जब हम कोई चीज़ उसे भेज रहे हैं, अपनी लव की प्योर हार्ट एनर्जी उस पर्सन को भेज रहे हैं, तब उस पर्सन ने अगर वो चीज़ें उसी मोमेंट पे एक्सेप्ट कर ली, तब हमारे आंसू आ जाते हैं। अगर ये सारी चीज़ें आपके साथ भी हो रही हैं और आप अपने मन के अंदर फील कर रहे हो, तब समझ जाइए कि कोई इंसान आपको भी लव वाइब्रेशन भेज रहा है। सो गाइस, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक आप अपना ध्यान रखिए और खुश रहिए। Bye bye.